बेल के पेड़ से जुड़ी इन बातों का अवश्य रखें ध्यान। दोस्तों, धार्मिक ग्रंथों में जितना महत्व भगवान शिव का बताया गया है, उतना ही बेल वृक्ष का भी है। इस वृक्ष में भगवान शिव और माता पार्वती के साथ साथ अन्य देवी देवताओं का भी वास होता है। बेलपत्र पवित्र पत्तों में से एक है, जिसे शिव पूजन के दौरान इस्तेमाल किया जाता है। शिव महापुराण में इस दिव्य वृक्ष की पूजा का विशेष महत्व बताया गया है। बिल्वाष्टक स्तोत्र में कहा गया है कि बेल वृक्ष के दर्शन और स्पर्श मात्र से पापों का नाश हो जाता है। भगवान शिव को एक बेलपत्र अर्पित करने से घोर से घोर पापों का नाश होता है, यानी पापों से मुक्ति मिल जाती है। कहा जाता है कि रविवार और द्वादशी के दिन बेल वृक्ष की पूजा करने से ब्रह्म हत्या जैसे महापाप से भी लोगों को मुक्ति मिल जाती है। शिव महापुराण के अनुसार बेल वृक्ष में माता लक्ष्मी का भी वास माना गया है। इसकी पूजा करने से दरिद्रता और गरीबी का नाश होता है। बेल वृक्ष और सफ़ेद आक के पौधे को पास पास लगाने से अत्यंत शुभ फलों की प्राप्ति होती है। लेकिन ध्यान रहे कि सोमवार के दिन ग्रहण के दौरान सूतक में और दोपहर के बाद साथ ही बगैर नहाए बेलपत्र के पत्ते ना तोड़ें। इनके तोड़ते वक्त ये भी ध्यान रखें कि आप इनकी टहनी या शाखाएं ना तोड़ें, इससे घोर पाप लगता है। सुखी जीवन के लिए घर के अंदर बेल वृक्ष अवश्य लगाएं। साथ ही बेल वृक्ष को घर के अंदर उत्तर पश्चिम दिशा में लगाने से यश की प्राप्ति होती है। उत्तर दक्षिण में लगाने से सुख शांति की प्राप्ति होती है। बेलपत्र लगाने का सही समय श्रावण मास से अच्छा हो ही नहीं सकता। अब अंत में आपको बताते चले कि बेलपत्र की उत्पत्ति माता पार्वती के पसीने से हुई थी, इसलिए इसमें माता पार्वती के सभी रूप वास करते हैं। बेल वृक्ष की जड़ में गिरिजा, तन्ने में माहेश्वरी, शाखाओं में दक्षिणायनी, पत्तियों में माँ पार्वती, फलों में कात्यायनी, फूलों में गौरी और बेल के समस्त पेड़ में माँ लक्ष्मी निवास करती है। तो दोस्तों, बेल वृक्ष को अत्यंत पवित्र और दिव्य माना गया है। श्रावण मास में आप अपने घर के अंदर या घर के आसपास एक बेल वृक्ष अवश्य लगाएं और हर श्रावण मास में एक बेल वृक्ष अवश्य लगाएं और उसका ख्याल रखें। अगर आपके घर में या घर के आसपास जगह नहीं है तो आप रोड के किनारे या किसी बगीचे में आप एक बेल वृक्ष श्रावण मास में अवश्य ही लगाएं। और दोस्तों, कहा जाता है कि जिस स्थान पे बेल वृक्ष का पेड़ होता है वो स्थान काशी तीर्थ के समान होता है। शिव महापुराण में ये भी कहा गया है कि जो व्यक्ति बेल वृक्ष लगाता है उसको उत्तम और दिव्य पुत्र की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, आप सभी को श्रावण मास की ढेर सारी शुभकामनाएं। Mahadev आपके जीवन में चल रहे कष्टों को खत्म करे, नष्ट करे, कष्टों से आपको मुक्ति दिलाए। तो दोस्तों, जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा और साथ ही कमेंट बॉक्स में हर हर Mahadev लिखना बिल्कुल ना भूलिएगा। धन्यवाद।